जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में एक बार फिर स्वागत है। आज जो मैं विषय लेकर आई हूँ, वो विषय है कि पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति दुखी क्यों रहते हैं? ऐसा क्या कारण है कि इतनी पूजा पाठ करने के बाद भी व्यक्ति दुखी होते हैं और वो कष्टों को सह रहे होते हैं, लेकिन उनके कष्ट खत्म नहीं होते। इसके विपरीत जो बिल्कुल भी पूजा पाठ नहीं करते, कोई अच्छे कर्म नहीं करते, वो सुखी रहते हैं। और हर व्यक्ति जो पूजा पाठ करने वाला होता है, उसको समाज में बहुत सारी बातों को सहना पड़ता है, बहुत सारे ऐसे शब्दों का सामना करना पड़ता है जो उसके लिए दुख का कारण बनते हैं। क्योंकि जो पूजा पाठ करता है, एक तो समाज में उसकी ऐसी परिस्थिति होती है कि लोग उसके बारे में कुछ अच्छी बातें नहीं करते, बस ये तो कहते हैं कि हाँ पूजा पाठ करता है, लेकिन ये भी कहता है कि इसके विपरीत कितना दुखी है, भगवान इसको क्या देता है, कुछ भी नहीं दे रहा, कोई फायदा नहीं है पूजा पाठ से। देखिए, मेरी धारणा ऐसी है कि इस संसार में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो कहीं ना कहीं दुखी ना हो। अगर आपको ये लगता है कि जो व्यक्ति पूजा पाठ नहीं करते वो सुखी हैं, तो ये आपको दूर से ऐसा लगता है कि वो सुखी हैं, वास्तव में वो हमसे ज्यादा दुखी होते हैं। क्योंकि जो व्यक्ति ईश्वर में विश्वास नहीं रखते, बुरे कर्मों में लिप्त रहते हैं, तो कहीं ना कहीं उनका अंत इतना अच्छा नहीं होता। उनके घर में कोई भी परेशानी आती है, मुसीबत आती है, वो इस स्थिति में आती है कि वो उसका सामना कर नहीं पाते, बिल्कुल खत्म कर देती है उनको। इसके विपरीत जो पूजा पाठ करते हैं, उनके घर में अगर कोई परेशानी आती है तो वो इतने छोटे रूप में आती है कि वो उसका आसानी से सामना कर लेते हैं और वो परेशानी टल जाती है। ये मेरा अपना स्वयं का अनुभव है, मैंने स्वयं का अनुभव है ये मेरा माना हुआ, और मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ कि परेशानी आई लेकिन बहुत ही छोटे रूप में वो परेशानी चली गई, क्योंकि ईश्वर मेरे साथ है, माँ भगवती महाकाली मेरे साथ है, वो मेरा बचाव करती हैं कहीं ना कहीं। लेकिन अगर कोई परेशानी मेरे पास आई है या मेरे ऊपर कोई परेशानी है या घर में कोई परेशानी है, तो इसका कारण मेरा खुद का प्रारब्ध है, मेरे पूर्व जन्म जन्म के जो कर्म है उसके कारण से मुझे वो भोग भोगना पड़ता है। लेकिन माँ काली वो भोग बहुत ही कम कर देती है मेरे लिए, जिससे मैं उसको भोग लेती हूँ। तो ये माँ की दया और कृपा है। और दूसरी बात ये भी सुनने में आती है कि जो पूजा पाठ करते हैं, वो व्यक्ति केवल भगवान के भरोसे रहते हैं और कर्म नहीं करते। मैं इस बात से भी बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। देखिए, कोई भी व्यक्ति चाहे पूजा पाठ करे या ना करे, कर्म तो सभी को करना पड़ता है और सभी कर्म करते हैं। बिना कर्म के तो आप पलंग से उठ भी नहीं सकते। पहले उठते हैं, स्नान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं या नहीं भी करते हैं, अपने कार्य पे जाते हैं। हर व्यक्ति कर्म करता है। कर्महीन व्यक्ति एक क्षण भी जीवित नहीं रह सकता। कर्म सब करते हैं। तो ये बात कहना कि पूजा पाठ करने वाले कर्महीन होते हैं, ईश्वर पर निर्भर रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो कर्म करते हैं, लेकिन ईश्वर के नाम के साथ करते हैं और ईश्वर के नाम के साथ किया हुआ कर्म उनका सत्कर्म बन जाता है और उन्हें अपने कार्य में सफलता मिलती है, चाहे देर से मिले या जल्दी मिले। वो कभी किसी से पीछे नहीं रहते। और केवल धन का होना ही संपन्नता का प्रतीक नहीं है, ये एक भौतिक सुख है और आध्यात्मिक सुख इससे बिल्कुल अलग होता है। उस सुख का अनुभव वही व्यक्ति कर सकता है जिसे ईश्वर का सामीप्य प्राप्त हो, निकटता प्राप्त हो कि इसमें कितना सुख है, कितना आनंद है। लेकिन फिर भी मैं आपको इसके दो ऐसे कारण बताऊँगी जिस कारण से पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति दुखी होते हैं। देखिए, कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो कुछ करते नहीं, लेकिन अगर कोई व्यक्ति कोई कार्य करने चलता है तो सबकी अपनी एक विधि होती है। अगर आप खाना भी बनाने जाएँगे तो उसकी एक विधि होगी। अगर आप उस विधि से भोजन बनाएँगे तो भोजन तैयार होगा, अन्यथा पता नहीं क्या तैयार होगा जिसे आप ग्रहण कर ही नहीं सकते। तो इसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति पूजा पाठ करता है तो उसकी एक सटीक विधि होनी चाहिए जिससे उसको पूजा का संपूर्ण फल मिलता है। तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है जिसे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको दूँगी। पूजा के पाँच नियम, मैंने ऐसे पाँच नियम बता, बताए हैं उस वीडियो में जिनका अनुसरण करने पर आपको अपनी पूजा का संपूर्ण फल मिलेगा। पहला कारण तो ये है कि पूजा का सही विधि से ना करना भी दुख का एक कारण बन जाता है। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण काम और महत्वपूर्ण कारण देखिए, कुछ लोग देवता की पूजा लगाते हैं, ईश्वर की, माँ काली की, माँ जगदम्बा की, किसी की भी पूजा लगाते हैं। लेकिन सबसे पहले जो उन्हें करना है, उस पूजा से भी पहले, वो है अपने पितरों को मनाना। अगर जब तक हमारे पितृ हमारे पक्ष में नहीं होंगे तो हमें पूजा का कोई फल नहीं मिलेगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, जिसे आप ध्यान से सुने और समझें। आप कितनी भी पूजा पाठ कर लें, कुछ भी कर लें, लेकिन अगर आपके पितृ आपसे प्रसन्न नहीं है तो आपको पूजा का कोई लाभ नहीं मिलेगा। क्योंकि पितृ एक ऐसी संरचना करते हैं, ईश्वर के साथ ऐसी कनेक्शन को बनाते हैं वो कि उनको प्रसन्न करने के बाद ही ईश्वर हमारी पूजा ग्रहण करते हैं। अगर पितृ हमारे से प्रसन्न नहीं है तो हमारी पूजा ईश्वर तक पहुँचने नहीं देते और ईश्वर भी उस पूजा को स्वीकार नहीं करते। तो सबसे पहले हमें अपने पितरों को प्रसन्न करना चाहिए। और पितृ ऐसे भी प्रसन्न नहीं होते कि आप केवल पितृ पक्ष में ही उनका ध्यान करें और पूरे साल उन्हें देखे ही नहीं, पूछे ही नहीं। अगर आपके साथ कोई ऐसा करे कि आपको केवल वर्ष में एक बार याद करे और उसके बाद आपसे कोई वार्तालाप ना करे, कोई संबंध ना बनाए, कोई बातचीत ना हो तो आपको कितना बुरा लगेगा कि केवल वर्ष में एक ही बार मुझसे बात करते हैं, अर्थात क्या कोई मुझसे काम निकालना चाहते हैं? तो पूरे वर्ष ही हमें अपने पितरों को मनाना पड़ता है और उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है। पितरों के लिए छोटा सा उपाय है वो, जो आपको प्रत्येक सप्ताह करना है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी। तो सबसे पहले आपको अपने पितरों को प्रसन्न करना होगा, उसके बाद ही आपको पूजा का संपूर्ण फल मिलेगा। तो ये दो कारण मैंने आपको बताए हैं, जिसके कारण से पूजा करने वाले व्यक्ति दुखी रहते हैं। और अगर वो ये दोनों परेशानियों का निवारण कर लेंगे, सही विधि से पूजा करेंगे, अपने पितरों को प्रसन्न करेंगे तो उनकी पूजा देवता तक पहुंचेगी, देवता प्रसन्न होंगे। जो उनकी परेशानियाँ हैं, उसमें उनके देवता और उनके पितृ दोनों साथ में भूमिका निभाएँगे। ये एक समीकरण की तरह है। तो उनके सारे कार्य भी बनेंगे, उनके दुख दूर होंगे और पूजा भी उनकी देवता द्वारा स्वीकार की जाएगी। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी और इसी तरह की जानकारी को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस के लिंक आपको तुरंत मिल जाए। तब तक के लिए मैं भगवती माँ काली से यही प्रार्थना करती हूँ कि माँ आपके भंडारे भरती रहे, आपको सदा सुखी रखे, आपकी कामनाओं को पूर्ण करे। आगे फिर मिलती हूँ मैं अपनी आने वाली वीडियो में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।